नमस्कार दोस्तों मैं हूँ अमित और आज की इस वीडियो में हम सीखेंगे MySQL का चैप्टर नमबर 2 SQL Condition with Select and Update Query तो चलिए इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं So students, सबसे पहले आप अपने ब्राउजर में आईए और यहाँ पर अपने MySQL software को उपन कर लीजे कैसे उपन करेंगे, simply type करेंगे localhost slash phpmyadmin कुछ इस तरही कैसी यह देखिए simply enter करेंगे, तो क्या उपन हो जाएगा आपका जो phpmyadmin का MySQL software है, वह आपका उपन हो जाएगा अब इस software को हम control कैसे करेंगे इस software को हम control करेंगे आपकी SQL language के मादिय हम से तो चलिए, आपको याद होगा कि last class के अंदर आपने क्या क्या सीखा था, आपने last class में सीखा था database create करना, database delete करना, database के अंदर table को बनाना और table के अंदर data को insert करना तो सबसे पहले हम इस चीज को revision करेंगे तो उसके बाद आगे का chapter को contain करेंगे तो चलिए, सबसे पहले मैं यहाँ पर क्या करता हूँ, database create कर लेता हूँ, तो क्या query थी, database create करने के लिए, simply आप write करना होता था, आपको SQL के अंदर, create database okay, okay देखिए, यहाँ database की शायद spelling गलत है, तो मैं यहाँ सही कर लिया, okay, create database अब यहाँ पर हम क्या देते थे, अपने database का नाम, जैसे कि मेरे को यहाँ पर नाम देना है database का, stp computer, okay, कुछ इस तरीके से, तो यहाँ पर देखिए, क्या यह जो मैंने नाम दिया है, क्या यह सही format में नाम है, नहीं, क्योंकि जब आप database का नाम देते हैं, तो उसके बीच में कोई space नहीं होना चाहिए, और नहीं कोई hyphen होना चाहिए, हाँ, अगर आप इसको remove कर देंगे, तो यह एकदम perfect आपका सही हो जाएगा, ठीक है, तो आप याद रखिएगा, जो भी database का आप नाम रखें, उसमें कोई भी space और hyphen नहीं होना चाहिए, आप चाहिए, तो यहाँ पे इनके बीच में, underscore को pass out कर सकते हैं, इस तरीके से, ठीक है, तो मैं इसी को इतना pass कर देता हूँ, stp computer, और उसके बाद last में आपको इसे terminate कर लेना होता है, semicolon से, उसके बाद simply आप go पे क्लिक कर लीजे, या फिर control के साथ enter button प्रेस कर लेंगे, तो भी यह आपका submit हो जाएगा, या फिर go पे क्लिक हो जाएगा, ओके, मैं क्लिक करता हूँ, तो देखिए, यहाँ पे stp computer के नाम का जो database है, वो create हो चुका है, okay, simply इस पे क्लिक करेंगे, इसको select कर लीजे, उसके बाद वापस जाजीए SQL में, और यहाँ देखिए, अब आपका जो database है, stp computer वो यहाँ पे select हो गया, अब हम क्या करेंगे, इस database को अगर आपको delete करना है, तो simply आप यहाँ पे write कर सकते हैं, drop database, कुछ इस तरही किसे, drop यहाँ पे जो भी आप लिखेंगे, न, SQL की query, उसे capital में लिखिएगा, कुछ इस तरही किसे, drop database, okay, इसके बाद आप अपने database का नाम लिख दीजे, मैंने write किया, stp computer, okay, simply control के साथ enter press कर लीजे, या फिर ये go का button है, इस पे click कर लीजे, तो मैं इस पे click करता हूँ, तो देखिए, आपका database था, वो delete हो गया, ठीक है, तो उमीद करता हूँ, समझ में आ गया होगा, कैसे database create करेंगे, और कैसे database को delete करेंगे, okay, तो चलिए आईए, वापस से आप query के अंदर यहाँ पे, यहाँ पे, SQL में, और वापस से एक database create करेंगे, और फिर हम उसके अंदर table को create करेंगे, okay, तो मैं यह write करता हूँ, create database, और उसके बाद STP computer के नाम से ही मैं, अपने database को बना लेता हूँ, देखिए, STP computer, control सथ, enter, press करूँगा इस बाद मैं, देखिए, यहाँ पे जो आपका STP computer का database है, वो बन गया, simply इस पे click करेंगे, आप इसे select कर लीजे, okay, तो देखिए, अब SQL में जाएंगे, तो यहाँ पे देखिए, आपका STP computer database है, वे आपको selected मिलेगा, अब इसको select करने का मतलब यह है, कि अब जो भी आप code करेंगे, वो इसी database के अंदर ही आपका लागू होगा, जैसे कि अब मेरे को कोई table बनाना है इसके अंदर, तो वो table इसी database में बनेगा, ठीक है, तो चलिए, अब सीखते हैं table को कैसे बनाना है, तो जैसे कि आपको याद होगा, मैं लास्ट वीडियम बताया था, यहाँ पर जो आप table बनाएंगे, उसके अंदर की जो column होंगे, उसका data type भी आपको यहाँ पर बताना पड़ता है, कि जो आपने column बनाया है table का, उस column में आप किस प्रकार का data रखने वाले हैं, तो कैसे बनाते हैं यहाँ पर table, simply query write करेंगे, create table, उसके बाद table का नाम, जैसे मैं दे देता हूँ, student table, ठीक है, student नाम का मैंने यहाँ पर, student नाम का मैं यहाँ table बना रहा हूँ, उसके बाद आप इस तरही किसे parenthesis को open करेंगे, और यहाँ terminate करेंगे, semicolon से, उसके बाद, आप इसके अंदर, write करेंगे, क्या, आपके column का नाम, जैसे कि मेरे को यहाँ पर बनाना है, पहले, roll number, तो मैं यह roll underscore number, लिखूंगा, और यहाँ पर देखो, यहाँ पर भी आप space नहीं दे सकते, और नहीं, आप hyphen दे सकते, यहाँ पर भी आपको सिफ underscore ही देना होगा, ठीक है, roll number मैं ने बनाया, और इसके अंदर मैं write करता हूँ, इसका data type, कि जो roll number होगा, उसका data type क्या होगा, तो simple है, roll number यह data type होता है, वो होता है int, int teaser, क्योंकि number हम इसके अंदर लिखने वाले हैं, उसके बाद bracket open, bracket close, इस तरहीके से parenthesis को, और उसके बाद आप इसमें क्या दिफाइन करेंगे, आप इसके अंदर अपने roll number का maximum length डिफाइन करेंगे, कि आप कितने digit तक का number इसमें आप type करने वाले हैं, तो मैंने बोला 11 digit तक का number मैं इसमें type करने वाला हूँ, उसके बाद यह पहला column आपका बन गया, उसके बाद इसे comma से separate करेंगे, फिर यहाँ पहर दूसरा column बनाईए, तो मैंने बनाया name का, अब name क्या है आपका character इसमें आप type करेंगे, मतलब string type करेंगे, तो इसका जो data type होगा, वो क्या होगा, where care, और इसके अंदर भी आप define कर दीजे, maximum digit की limit, कितनी digit तक का आप इसमें character type कर सकते हैं, तो मैंने यहाँ पर लिखा 50 digit तक के character, मैं इसमें type कर सकता हूँ, जैसे कि, यहाँ मैंने लिखा Amit Kumar, तो इसके अंदर देखिए, Amit Kumar में कितने letters हैं, 4 यह हो गए, A space है, एक आपका 5, 6, 7, 8, 9, 10, यह आपके पूरे 10 characters हैं, और यहाँ पर हमने limit कितने दिया है, 50, तो मतलब, यह असानी से इसके अंदर insert हो जाएगा, लेकिन अगर यही मैं, 5-6 बार यहाँ ऐसे print कर दूँ, और इतने सारी data को मैं इसमें अगर डालू, तो यह इसमें insert नहीं होगा, क्योंकि यह 50 से ज़्यादा characters हैं, तो उमीद करता हूँ, समझ में आ गया होगा, इसका क्या use होता है, तो फिलाल मैं इसे अभी यहाँ पर delete कर देता हूँ, तो यहाँ पर देखिए, हमने table के अंदर, दो कॉल्यूमिया पर set कर लिए, तो मैं एक और कॉल्यूमिया सेट कर देता हूँ, subject के नाम से, तो मैंने write किया subject, ओके, इसका भी मैं where कर डिफाइन कर देता हूँ, क्योंकि इसके अंदर भी आप string यह type करने वाले हैं, और इसके भी जो string की maximum length है, वो मैं 50 set कर सकता हूँ, ठीक हैं, और बाकी, इसमें maximum to maximum आप कितना set कर सकते हैं, 255, बस इतना ही आपको code write करना है, table को create करने के लिए, उसके बाद simply आप go के button पर click कर सकते हैं, या फिर control के साथ enter button press कर सकते हैं, तो फिलाल मैं go पर click कर देता हूँ, तो मैंने click किया, तो देखिए यहाँ पर आपके STP computer के अंदर, student नाम का जो table है, वह बन गया है, ठीक है, सुमित करता हूँ, यह अब आपको समझ में आ गया होगा, कि table को कैसे बनाना है, ओके, चलिए, अब हम क्या करते हैं, अपने table में data को insert करना सीखते हैं, तो table में data आप कैसे insert करेंगे, जरब उसको देखिए, table में data insert करना, मतलब उसमें entry करना, उसको हम insert की बोलते हैं, तो यहाँ पर आप लिखिए, simple query, insert into, मतलब insert into, किस में insert करना है आपको, किस table में, तो यहाँ पर आप table का नाम देंगे, तो मैंने बोला, student table में में data insert करना है, तो यहाँ पर bracket open कर लो, इस तरही के से, फिर enter करो, और यहाँ पर value इस तरही के slide करो, values, और यहाँ पर bracket open करो, और इस तरही के से यहाँ पर terminate करो, तो इस तरही किसे आपको लिखना है उसके बाद इसके अंदर इस parenthesis में आप क्या लिखेंगे अपने table के column का नाम ठीक है इसके अंदर table के column का नाम लिखेंगे जैसे कि देखो अभी हमारे पास table के column का नाम क्या है इसमें student में पहला role number दूसरा name और तीसरा subject तो मैं यहाँ पर लिख दूँगा role number फिर comma फिर name comma उसके बाद subject ठीक है कुछ इस तरही किसे तो यहाँ पर आप क्या लिखेंगे table के parenthesis के अंदर यहाँ उसका column का नाम लिखेंगे फिर इसकी value आप यहाँ पर लिखेंगे values के अंदर ठीक है values function में तो role number में यहाँ one type कर देता हूँ Amit Kumar कुछ इस तरही के से और जो Amit Kumar आपने type किया है आप इसको dual code से lock करेंगे यहाँ पर रखेंगे क्योंकि यह एक string है okay उसके बाद आपका subject है मैं subject type कर देता हूँ English simple बहुत easy है देखो कैसे हमने लिखा insert into student मतलब हमें student के अंदर data insert करना है किस column में इन तीनो column में और इन तीने column की value क्या है बनेगी यह तीनो value बनेगी इन तीनो column की ठीक है तो simply मैं क्या करता हूँ अब इसे go पे click कर दूँगा या फिक control के साथ enter button press करता हूँ तो देखिए जो अभी हमने query लिखी थी वो student table के अंदर insert हो गए student पे आप click करिए जगा एक बार तो यहाँ पे द देखेंगे और किस तरीके से आप इसे insert करेंगे ओके तो इतना तो I think उमीद करों समझ में आगे होगा तो चलिए अब देखते हैं कि किस तरीके से आप अपने data को देख पाएंगे ठीक है जैसे कि अभी हमने यहाँ पे click करके देखा लेकिन अगर हमें SQL के माधियम से ही दे देखना चाहते हैं मतलब आप अपने table में से किस column के data को देखना चाहते हैं तो मैंने बोला मेरे को name column का data देखना है ठीक है तो आप यहाँ पर select कर लो name को ठीक है और पूछेगा किस table में से आप name को देखना चाहते तो यहाँ पर लिखे from को और यहाँ पर table का नाम तो मैंन ने name वाले column को select किया है, कहां से? student के table से, बस इतना ही आपको लिखने है, select name from student, इतना लिखने के बाद, इस तरही किसे terminate करिए, और go पे click करिए, तो देखे, मैं यहाँ गो पे click करता हूँ, तो देखे, यहाँ पे नीचे देखे, name आगे आपका, name में जो data था, अमित कुमार वो आपको देखे, ठीक है, और अगर आप यहाँ पे click करके देखेंगे, तो आपको सारा data देखेंगा, चितना भी data होगा, तो उमित करता हूँ, समझ में आ गया होगा, कि किस तरीके से आप यहाँ पे data देख सकते हैं, अपने हिसाब से, ठीक है, अगर देखो, मैं student पे click क आपको simply लिखना है, अपकी column का नाम, उसके बाद किस table से देखना है, वो चीचे, ठीक है, यही एक तरीके से query है, आप देखो, मैं से यहाँ पे change कर देता हूँ, select name from student table, इस तरीके से, अगर आप name के साथ साथ, roll number भी देखना चाहते हैं, तो आप simply यहाँ पे comma pass out करके, roll number type कर सकते हैं, जिसे किस तरीके से देखिए, roll number, name, और यहाँ पे terminate कर दीजे, और control, enter, press कर दिए, तो देखे, roll number भी दिखेगा, और आपको name भी दिखेगा, ठीक है, तो समझ में आ गया, कि किस तरीके से आप देखेंगे, roll number, name, ओके, तो चलिए, अब मैं आपको इसको update कर के दिखाता हूँ, update query को सीखिए, जैसे मैं चाहता हूँ, जो name लिखा है, Amit Kumar, इसकी जगा आजाए, Sumit Kumar, ठीक है, तो यह कैसे होगा, update कैसे करोगे, जिदा उसको देखिए, आज यहाँ SQL के अंदर, और जो भी लिखा है आप इसको पहले delete कर लीजेगा, ठीक है, उसके बा इसके बाद एंटर करिए, और यहाँ लिखिए, set, कुछ इस तरीके से, और उसके बाद यहाँ पर आप बताइए, कि आप student table में से, कौन से column का data, update करना चाहते हैं, तो मैंने बोला, name वाला जो column है, उसको मेरे को update करना, तो मैं यहाँ लिखूंगा, name, कुछ इस तरीके से, और इसकी जगाँ आप क्या लिखना चाहते हैं, वो दे दीजे, तो मैंने बोला, यहाँ पर मेरे को लिखना है, सुमित कुमार, मैंने write किया, सुमित कुमार, ओके, तो यहाँ पर आप इस तरीके से update करेंगे, तो मैंने क्या लिखा है यहाँ लिखा है, मैंने, update student table, set, name, कि student table में से, जो name वाला column है, उसका जो value है, उसमें सुमित कुमार, update हो जाए, अमित कुमार की जगा, ठीक है, बस इतना ही लिखना है, उसके बाद आप go पे click कर दीजे, या फिर control साथ enter press कर दीजे, तो मैं control साथ enter press करता हूँ, query को execute करवाने के लिए, तो देखें, यहाँ प अमित करता हूँ, समझ में आगया होगा, update वाली query भी, और select वाली query भी, so, अभी दोखो, आप जो यह सीख रहे हो, SQL, यहाँ पर data को update करना, data को delete करना, तो यह सब अभी आप MySQL software के अंदर सीख रहे हो, SQL language के मादी हमसे, ठीक है, अभी यह जितना आपने अभी सीखा है, अग जब आप PHP अगर इसमें आप करने लग जाओगे, PHP के साथ, तो आप एक बहुत अच्छे-च्छे software, जिसकी उमीद नहीं होगी आपको, वैसे-वैसे software आप बनाने लग जाओगे, ठीक है, तो अभी मुझे पता है कि थोड़ा सा बोरिंग भी लग रहा होगा आपको, किस त होगा कैसे आपके SQL Query से, ठीक है, अभी तो जो भी Query है, हम यहाँ इसके अंदर लिख रहे हैं, इस SQL वाले Extraditor के अंदर, ठीक है, लेकिन इसी Query को हम वहाँ पर लिखेंगे, अपने HTML के Code में, PHP कर जब हम Code Award बनाएंगे, तो उसके अंदर लिखेंगे, फिलाल अभी आप SQL Language के साथ MySQL सीख रहे हो, और जब आप PHP के साथ सीखोगे, तो आपको बहुत ही अच्छे से आ जाएगा, क्योंकि यह, मैं अभी इसलिए आपको सिखा हूँ, ताकि आपकी जो इक Queries हैं, वो सही से समझ में आ जाए, और Query ढंग से आपको याद हो चाए, ताकि जब हम PHP करें, उसके अंदर जब हम PHP के अंदर जब हम MySQL बगारा करेंगे, यूज, तो आपको कोई दिक्कत ना हो, इसी वज़े से आपको यहाँ पर पहले ही SQL के Query सिखा दे रहा हूँ, तो आप इसे सही से सीखिएगा, प्रैक्टिस करिएगा, सब कुछ असान है, सब इजी है, अच्छ पर एक data insert कर दिये, तो मैंने यहाँ write किया, insert into student table, role number, name, subject select कर लिया, और इसकी value मैं यहाँ पर change कर देता हूँ, value to, और यहाँ पर write कर देता हूँ, और यहाँ पर English की जगा, Hindi write कर देता हूँ, तो देखिए, अवे student के अंदर आईए, यहाँ पर, तो देखिए, यहाँ पर, पहले वाले पर क्या है, सुमित कुमार, दूसरे वाले पर क्या है, अमित कुमार, चीक है, तो चलिए, अब मैंने आपको इसे update करके दिखाता हूँ, इस name वाले column को, चीक है, तो आईए, कैसे update होता है, आपको भी मैंने बताया था न, कैसे करेंगे, simply लिखेंगे क्या, update, उसके बाद table का नाम तो यहाँ पर मैं table का नाम लिख लेता हूँ उसके बाद हम किस column को update करना चाहते हैं इस table में से तो उसको हम यहाँ पर define करेंगे set के माद ही हमसे तो मैंने बोला मेरे को name जो column है उसके अंदर नीतू को मतलब नीतू नाम को update करना है अब कैसे update होगा जड़े वो देखिए तो मैंने update कर दिया यहाँ पर आई जड़े student के अंदर और यहाँ देखिए जितने भी name थे सब ही update होगए देख रहे हैं यहाँ पर नीतू यहाँ पर भी आगया नीतू यहाँ पर भी आगया वो इसलिए आ गया क्योंकि हमने उसे बताया ही नहीं कि आपको किस रोग के अंदर जाकर के नीतू नाम को update करना है हमने उसे इतना बंदा दिया इसको कि आप जाओ student table के अंदर जो name वाला column है वहाँ पर नीतू हो जाना चाहिए तो उसने क्या किया सभी name में नीतू नीतू कर दिया अब मैं यहाँ पर क्या चाहता हूँ कि जहां नीतू लिखा है यहाँ पर कुछ और नाम हो जाए अपडेट और जो यहाँ नीत लिखा है यहाँ पर कुछ और अपडेट हो जाए तो अब हम इसे इस तरीके से update करेंगे कि इसकी जगा कुछ और कुछ और इसकी जगा कुछ और अब यह होगा कैसे जड़ा उसको समझे तो अब हम इस SQL में क्या write करेंगे कैसे write करेंगे जड़ समझे मैं यहाँ पर write करूँगा कि student table के अंदर जो आपका name column है इसके अंदर नीतू update हो जाए ठीक है जहाँ पर role number 1 हो ठीक है मतलब यहाँ पर condition pass करूँगा कि जहाँ पर role number 1 होगा जिस role में role number 1 होगा वही वाला name का नीतू जो है वो update होना चाहिए ठीक है अब यह होगा कैसे आईए जए दिखाता हूँ मैं आपको यहाँ पर simply आपको यहाँ पर write कर लेना है update और उसके बाद table का नाम क्या है table का नाम student कुछ इस तरह किसे उसके बाद यहाँ पर आप set करिए कि आप किसी update करना चाहते है तो मैंने बोला यहाँ पर name column के अंदर जो नीटू लिखा है ना वहाँ पर मैं अमित कुमार चाहता हूँ capital में ही चाहता हूँ capital में लिखना है capital में लिखना है small में लिखना है small में लिखना है जब आप double quotes में लिखते हैं तो कोई problem नहीं है क्या है आप capital लिखना चाहें तो capital भी लिख सकते हैं इसके बाद हम यहीं पर terminate कर देते थे अभी हमने क्या लिखा यहां पर इतना कि मैंने बोला कि student table के अंदर जो name column है उसमें Amit Kumar update हो जाए अभी मैं अगर enter करूँगा तो जितने भी row हैं सभी row में Amit Kumar अपडेट हो जाएगा लेकिन मैं चाहता हूँ कहां पर अपडेट हो यह अमित कुमार सेफ और सिफ वहां अपडेट हो जहां पर row number one है तो उसके लिए आप simply क्या करेंगे एंटर करिए और यहां पर एक keyword type करिए जिसका नाम है where तो यहां पर मैं define करूँगा कि यह name कहां update हो जहां पर row number equals to one हो तो यहां पर आप इस तरीक से terminate करेंगे तो simply देखिए हमने क्या लिखा student table के अंदर name update हो जाए अमित कुमार से जहां पर row number one हो ओके तो अब देखिए मैं control से enterprise करता हूँ और अब student में जाता हूँ तो देखिए यहां पर जहां पर row number one था वहीं पर आपका name जो है अमित कुमार update हो गया यहां पर नहीं update हुआ क्यों क्योंकि हमने इस पर condition के साथ इसे बताया कि किस row के अंदर अमित कुमार वाले name को update होना है तो उमित करता हूँ आपको समझ में आ गया होगा और जो यह where keyword अभी हमने यहां पर use किया है आप इसको select वाले के साथ भी use कर सकते हैं जैसे कि देखिए मैं आपको करके दिखाता हूँ मैं लिखा select name okay मैंने लिखा select name column where sorry select name column from from को आप capital में लिख लिजेगा किस table से आप name को निकालना चाहते हैं student में से तो यहाँ पर student select कर लिजे उसके बाद आप यहाँ पर condition लगाए where role number equals to 1 अब आप इसको समझे इस query को कि मैंने यहाँ क्या लिखा है मैंने यहाँ पर लिखा है कि मेरे को name column select करना है select name column student table से और यहाँ पर मेरे को वही data चाहिए जहाँ पर role number 1 हो ठीक है तो देखे मैं go पर क्लिक करता हूँ तो देखे यहाँ पर मेरे को वही data आया है जिसका role number 1 था और सिर्फ अमित कुमार आया है अमित कुमार सिर्फ क्यों आया क्योंकि मैंने सिर्फ वही column and name वाला column ही select हिया था अगर आप चाहते हैं कि सभी column आये तो आप simply यहाँ पर लिख सकते हैं इस तरीके से जैसे यहाँ लिखा हुआ है na select all column यहाँ पर हम column का नाम लिखते थे तो आप यहाँ पर star का अगर symbol देंगे तो इसका मतलब होगा सभी column आपने select हिया है तो मैंने यहाँ select हिया select all column from student table where role number equals to 1 कुछ इस तरीके से देखिए ठीक है यह student को आप बिना ऐसे ही रखेंगे ओके अब आप enter करिए control साथ enter तो देखिए यहाँ पर आपके सारे column आ गए ठीक है star देने का मतलब सारे column का data आपको show करेगा तो देखिए show करवाने के लिए आप select use करेंगे update करवाने के लिए आप update query use करेंगे आपको यह चीजे समझ में आ गई होंगी इसकी 102 आप practice कर लिजे याद कर लिजे query ताकि जब आप PHP सीखें तो आपको कोई भी problem ना आने पाए okay so thanks for watching our premium video have a nice day